हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Modern Class Room में। current affairs update में हमारा टॉपिक है भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर। ये कहाँ पर खुला हुआ है इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। यदि यह वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं तो ऐसा मत किया करिए। वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और एक प्यारा सा कमेंट नीचे जरूर करिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो चलिए चर्चा कर लेते हैं विस्तार से। देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना में भारत के पहले डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है। देखिए, जो पॉइंट हाईलाइट किया हुआ है वही इंपॉर्टेंट है और ज़्यादा कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। जो हाईलाइट किया हुआ है उसको मैंने पहले ही मतलब हाईलाइट किया हुआ है ताकि आप लोग उस पर ज़्यादा ध्यान दें। तीस करोड़ रुपए की लागत से बना ये राष्ट्रीय dolphin research centre Patna university campus में गंगा के किनारे बनाया गया है, जो स्टूडेंट और रिसर्च को मीठे पानी की डॉल्फिन विशेष रूप से गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन के व्यवहार को समझने में मदद करेगा। यहाँ से आप ध्यान रखिएगा, बिहार के मुख्यमंत्री आप सभी को पता है नीतीश कुमार ने पटना में भारत के पहले डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया। यहाँ तक समझ में आ गया। तीस करोड़ की लागत से ये बना है राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र और पटना यूनिवर्सिटी कैंपस में गंगा के किनारे इसे बनाया गया है, जो स्टूडेंट और रिसर्च को मीठे पानी की डॉल्फिन विशेष रूप से गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन के व्यवहार को समझने में मदद करेगा। उम्मीद करते हैं इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। यहाँ लिखा हुआ है, दरअसल एनडीआरसी का उद्घाटन बीते साल दिसंबर में ही होने वाला था, लेकिन काम पूरा होने की वजह से इसे आगे बढ़ा दिया गया था। इस संस्थान का शिलान्यास भी साल 2020 में नीतीश कुमार ने ही किया था। शुरुआत में इसे बनाने का लक्ष्य 2022 तक रखा गया था, लेकिन इसे बनने में काफ़ी विलंब हुआ। तो पता चल गया भारत के पहले डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है, तो वो हुआ है पटना में। किसने किया? बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने। और तीस करोड़ की लागत से ये बना हुआ है राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र। और यह कहाँ पे बसाया गया है, तो पटना यूनिवर्सिटी कैंपस में गंगा के किनारे बसाया गया है। चलिए आगे देख लेते हैं इसके बारे में। गंगा डॉल्फिन की खोज। गंगा डॉल्फिन की आधिकारिक तौर पर खोज 1801 में की गई थी। वे नेपाल, भारत और बांग्लादेश की गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना और कर्णफुली सांगू नदी प्रणालियों में रहती हैं। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची एक के तहत गंगा डॉल्फिन का शिकार प्रतिबंध है। बिहार सरकार द्वारा की गई गणना के अनुसार 2018 में गंगा में कितनी 1048 डॉल्फिन थी। तो यहाँ से आपको क्या बातें ध्यान रखना है, गंगा डॉल्फिन की आधिकारिक तौर पर खोज 1801 में की गई थी और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची एक के तहत जो डॉल्फिन मछली हैं उन्हें उनका शिकार करना प्रतिबंध है। और बिहार सरकार द्वारा जब गणना की गई तो 2018 में गंगा में एक हज़ार अड़तालीस डॉल्फिन पाई गई थी। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। पटना में राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र। पटना में राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र की स्थापना को बिहार के chief wild life warden P K Gupta ने पर्यावरण और वन्य जीव के शोध के प्रति मील का पत्थर बताया। उन्होंने कहा, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रयासों के चलते राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध संस्थान पटना में खुला है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रयास का ही परिणाम है कि डॉल्फिन को 2009 में राष्ट्रीय जल जीवित घोषित किया गया था। डॉल्फिन को राष्ट्रीय जल जीवित घोषित कब किया गया था? तो ध्यान रखिएगा 2009 में किया गया था। यह खुशी की बात है कि देश का इकलौता राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध संस्थान बिहार राज्य को मिला है। चलिए आगे बात कर लेते हैं एनडीआर प्रोजेक्ट को अप्रूवल। एनडीआर प्रोजेक्ट को अप्रूवल साल, साल 2013 में योजना आयोग के तत्कालीन डिप्टी चेयरमैन मोंटेक सिंह द्वारा प्रोफेसर आर के सिन्हा, जिन्हें भारत के डॉल्फिन मैन के रूप में भी जाना जाता है, जो उस वक्त पटना यूनिवर्सिटी के जंतु विज्ञान के प्रोफेसर थे, के अनुरोध पर दी गई थी कि सिन्हा अभी श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी के कुलपति हैं। तो आज के क्लास में बस इतना ही। यदि वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अपने दोस्तों में इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं। आपका दिल करे तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा इस current affairs update के लिए कि आपको वीडियो कैसा लगा। नीचे कमेंट में और कुछ भी मन करे आप ज़रूर लिखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। playlist को आप सभी चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको बहुत सारे क्लासेस मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं किसी और क्लास के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।